हेलो दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा टॉप थ्री कैमरा स्मार्टफोन जो कि आपको दस हज़ार रुपये प्राइस पॉइंट पर मिल जाते हैं।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
दोस्तों, आप सभी के बहुत सारे मैसेज आ रहे थे कि दस हज़ार रुपये प्राइस पॉइंट पर बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन बताओ, तो यह वीडियो मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूं। यह तीनों स्मार्टफोन दोस्तों कैमरा स्मार्टफोन तो है ही, लेकिन इसके अंदर आपको बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस भी देखने को मिल जाती है। यानी कि आप इनके अंदर गेमिंग वगैरह भी करते हो तो इन स्मार्टफोन के अंदर आपको लैगिंग इशू देखने को नहीं मिलेंगे। और दोस्तों, इन स्मार्टफोन की मैंने रेटिंग नहीं की है क्योंकि तीनों ही स्मार्टफोन बहुत ही अच्छे स्मार्टफोन है। चलिए अब ज्यादा समय को ना लगाते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है मोहित और आप देख रहे हैं Gadgets By MJ. दोस्तों, यह तीनों ही स्मार्टफोन आपको दस हजार रुपए से थोड़े ज्यादा प्राइस पर देखने को मिलेंगे, यानी कि यह स्मार्टफोन आपको या तो ग्यारह हजार रुपए के देखने को मिलेंगे या फिर साढ़े ग्यारह हजार रुपए के देखने को मिलेंगे। लेकिन आप इस चीज की टेंशन ना लें, क्योंकि अगर आप इन पर कोई ऑफर अप्लाई करते हैं तो आपको यह स्मार्टफोन दस हजार रुपए प्राइस पॉइंट पर देखने को आराम से मिल जाएंगे। और दोस्तों, इस प्राइस पॉइंट पर हमारा पहला स्मार्टफोन आता है वीवो जेड वन प्रो। अगर इस स्मार्टफोन की मैं प्राइस की बात करूँ तो यह आपको ग्यारह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए का देखने को मिल जाता है। और यह स्मार्टफोन आपको ऑनलाइन मार्केट में देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि यह दो हजार उन्नीस में लॉन्च हुआ था। यह आपको सिर्फ और सिर्फ ऑफलाइन मार्केट में ही देखने को मिलेगा। यह स्मार्टफोन आपको ऑफलाइन मार्केट में लगभग नौ हजार या फिर दस हजार रुपए का आराम से देखने को मिल जाएगा। चलिए अब बढ़ते हैं स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशन की तरफ।
परफॉर्मेंस की बात करूँ तो इसके अंदर आपको snapdragon 712 चिपसेट देखने को मिलता है।
जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छा चिपसेट है इस प्राइस पॉइंट पर, यानी कि स्मार्टफोन के अंदर आप गेमिंग वगैरह भी करोगे तो कोई भी लैगिंग देखने को नहीं मिलेगी। और यह स्मार्टफोन आपको चार जीबी रैम चौसठ जीबी स्टोरेज के साथ मिलेगा, जिसको आप दो सौ छप्पन जीबी तक एक्सपेंड कर सकते हो। तो परफॉर्मेंस के मामले में स्मार्टफोन के अंदर आपको कोई भी कमी देखने को नहीं मिलेगी। चलिए बात करते हैं स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में। तो इसके अंदर आपको 6.53 इंचेस की आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि साइड होल पंच होल के साथ आती है। और यह डिस्प्ले आपको फुल एचडी प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। तो डिस्प्ले भी स्मार्टफोन के अंदर आपको काफी ब्राइट देखने को मिल जाती है, हालांकि ज्यादा ब्राइट नहीं होगी लेकिन फिर भी ठीक ठाक देखने को मिल जाती है। चलिए अब बात करते हैं स्मार्टफोन की कैमरा के बारे में। तो इसके अंदर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। 16 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा, 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle camera, 2 megapixel का डेप्थ कैमरा देखने को मिल जाता है। सेल्फी के अंदर 32 मेगापिक्सल कैमरा है, जिससे आप फुल एचडी तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस स्मार्टफोन का कैमरा आपको बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाता है इस प्राइस पॉइंट पर, जो कि काफी अच्छी पिक्चर्स को क्लिक करता है। चलिए अब बात करते हैं स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में। तो इसके अंदर आपको पाँच हजार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है अठारह वोल्ट फास्ट चार्जिंग के साथ। लेकिन दोस्तों अठारह वोल्ट फास्ट चार्जिंग नहीं होती, यह सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल चार्जिंग ही होती है। दोस्तों चलिए अब बात करते हैं इस स्मार्टफोन के कॉमन फीचर्स के बारे में। तो इसके अंदर आपको ड्यूल सिम देखने को मिलती है, फोर जी स्मार्टफोन है, इसके साथ ही five point zero Bluetooth, three point five M M jack, फिंगरप्रिंट स्कैनर जो कि रियर में दिया गया है। और सेंसर्स की बात करूँ तो light sensor, proximity accelerometer, compass, gyroscope यानी कि सभी सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं।
है। हैं।
दोस्तों अगर ओवरऑल देखा जाए तो यह स्मार्टफोन बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन है और हाँ, इसको बोल सकते हैं कि यह smartphone value for money smartphone है। चलिए अब बढ़ते हैं हमारे अगले स्मार्टफोन की तरफ जो कि है सैमसंग की तरफ से, जिसका नाम है सैमसंग गैलेक्सी F12।
से
और इस स्मार्टफोन की मैं प्राइस की बात करूँ तो यह आपको ग्यारह हजार आठ सौ नब्बे रुपए का देखने को मिल जाता है।
और है।
लेकिन जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि अगर आप ऑफर अप्लाई करोगे तो यह स्मार्टफोन भी आपको दस हजार से कम का देखने को मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के बारे में। तो इसके अंदर आपको सैमसंग का चिपसेट देखने को मिलता है, Exynos eight N M octa core chipset जो कि चार जीबी रैम चौसठ जीबी स्टोरेज के साथ आता है और इस स्मार्टफोन पे आप वन टीबी तक एक्सपेंड कर सकते हो। दोस्तों यह चिपसेट सैमसंग का एट एन एम फैब्रिकेशन पर रन करता है और परफॉर्मेंस की बात की जाए तो स्मार्टफोन के अंदर भी आपको ठीक ठाक परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी।
चलिए
चलिए बात करते हैं स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में। तो इसके अंदर आपको 6.5 इंचेस की आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलती है जो कि 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आती है और यह डिस्प्ले नॉच डिस्प्ले देखने को मिल जाती है।
है। है।
अगर दोस्तों डिस्प्ले की बात करूं तो इसके अंदर आपको थोड़ी ठीक ठाक डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, लेकिन सैमसंग की डिस्प्ले दोस्तों बहुत ही अच्छी होती है। चलिए बात करते हैं स्मार्टफोन के कैमरा के बारे में। तो इस स्मार्टफोन के अंदर आपको Quad Camera Setup देखने को मिल जाता है, 48 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा जो कि 10x डिजिटल जूम के साथ आता है। इसके साथ ही 5 मेगापिक्सल का ultra wide angle camera, 2 megapixel का मैक्रो और डेप्थ कैमरा देखने को मिल जाते हैं। और वहीं मैं सेल्फी की बात करूं तो 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है जो कि वाइड एंगल लेंस के साथ आता है। और इस स्मार्टफोन के बैक और रियर कैमरे से आप फुल एचडी तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन का कैमरा आपको काफ़ी अच्छा कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें आप 48 मेगापिक्सल कैमरा से बहुत ही अच्छी पिक्चर्स क्लिक कर सकते हो और वीडियो भी बहुत ही क्लियरिटी में बना सकते हो। चलिए अब बात करते हैं स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में। तो इसके अंदर आपको 6000 एम ए एच का बैटरी देखने को मिल जाता है जो कि 15 वोल्ट चार्जिंग के साथ आता है। अब बैकअप की बात की जाए तो स्मार्टफोन के अंदर आपको एक से डेढ़ दिन का बैकअप आराम से मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं स्मार्टफोन के कॉमन फीचर्स के बारे में। तो यह स्मार्टफोन ये आपको ड्यूल सिम देखने को मिलता है, फोर जी स्मार्टफोन है। इसके साथ ही F M radio, three point five M M jack, Dolby Atmos के स्पीकर्स, फिंगरप्रिंट स्कैनर जो कि साइड माउंटेड है और light sensor, proximity accelerometer, compass, gyroscope यानी कि सभी सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं। अगर दोस्तों ओवरऑल देखा जाए तो इस स्मार्टफोन के अंदर आपको बिग बैटरी देखने को मिलती है, परफॉर्मेंस भी आपको ठीक ठाक ही देखने को मिल जाती है और कैमरा तो बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। और प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो यह स्मार्टफोन बहुत ही अच्छा वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन बनता है। दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दिया करो, क्योंकि उन्हें भी तो पता होना चाहिए ना कि इस प्राइस पॉइंट पर Best Camera Smartphone मिल जाते हैं।
एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए।
चलिए दोस्तों अब बढ़ते हैं अगले स्मार्टफोन की तरफ जो कि दस हजार रुपये प्राइस पॉइंट पर आता है और वह स्मार्टफोन है Redmi 10 Prime। इसका प्राइस भी दोस्तों आपको पता होगा।
नहीं।
चलिए नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ, यह आपको बारह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए का देखने को मिल जाता है। और वहीं दोस्तों अगर आप इस पर कोई ऑफर वगैरह अप्लाई करते हो तो यह स्मार्टफोन भी आपको दस हजार में आराम से देखने को मिल जाएगा। और इस स्मार्टफोन की मैं परफॉर्मेंस की बात करूँ तो इसके अंदर आपको मीडियाटेक हीलियो G88 chipset देखने को मिलता है, जो कि एक गेमिंग चिपसेट है, यानी कि इस स्मार्टफोन के अंदर आप बहुत ही अच्छी गेमिंग कर सकते हो और गेमिंग करते वक्त आपको कोई भी लैगिंग इशू देखने को नहीं मिलेंगे। यह स्मार्टफोन आपको चार जीबी रैम चौसठ जीबी स्टोरेज के साथ मिलेगा, जिसको आप पाँच सौ बारह जीबी तक एक्सपेंड कर सकते हो। यह तो बात हो गई इसकी परफॉर्मेंस के बारे में। चलिए बात करते हैं स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में। तो इसके अंदर आपको 6.5 इंचेस की आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि 405 पर पिक्सल इंच के साथ आती है। साथ ही यह 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ भी आती है और इसके अंदर आपको गोरिल्ला ग्लास थर्ड की प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाती है। और यह डिस्प्ले आपको पंच होल डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। यानी कि दोस्तों सीधा कहा जाए तो इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले आपको काफी अच्छी देखने को मिल जाती है और काफी ब्राइट डिस्प्ले भी देखने को मिल जाती है। चलिए अब बात करते हैं स्मार्टफोन के कैमरा के बारे में। तो इसके अंदर आपको Quad Camera Setup देखने को मिल जाता है। 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा जो कि वाइड एंगल कैमरा है, जिससे आप बहुत ही अच्छी पिक्चर्स को निकाल सकते हो और वीडियो भी बहुत ही अच्छी बना सकते हो। और इसके साथ ही 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle camera, 2 megapixel का मैक्रो और डेप्थ कैमरा देखने को मिल जाते हैं। और वहीं सेल्फी की बात की जाए तो इसके अंदर आपको 8 मेगापिक्सल कैमरा देखने को मिल जाता है। इस स्मार्टफोन के दोनों कैमरों से आप यानी कि फ्रंट और रियर कैमरे से फुल एचडी तक ही वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। दोस्तों देखा जाए तो इस स्मार्टफोन का कैमरा आपको काफी अच्छा देखने को मिल जाता है, जिससे आप बहुत ही अच्छी पिक्चर्स निकाल सकते हो। चलिए अब बात करते हैं स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में। तो इसके अंदर आपको छह हजार एम एच का बैटरी देखने को मिल जाता है, जो कि 18 वोल्ट चार्जिंग के साथ आता है। यानी कि इस स्मार्टफोन के अंदर भी आपको एक से डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। चलिए अब बात करते हैं कुछ कॉमन फीचर्स के बारे में। तो इसके अंदर भी आपको ड्यूल सिम देखने को मिलती है, फोर जी स्मार्टफोन है, इसके साथ ही डस्ट और वाटर रेजिस्टेंट भी देखने को मिलता है। साथ ही F M radio, three point five M M jack, side mounted fingerprint scanner. अगर सेंसर्स की बात करूँ तो सभी सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि light, proximity, accelerometer, compass, gyroscope. अगर ओवरऑल देखा जाए तो यह स्मार्टफोन भी वैल्यू फॉर मनी है और इस स्मार्टफोन से भी आप बहुत ही अच्छी पिक्चर्स भी निकाल सकते हो, साथ ही गेमिंग भी बहुत ही अच्छी कर सकते हो। दोस्तों अगर आपने अभी तक टॉप फाइव गेमिंग स्मार्टफोन की वीडियो नहीं देखी जो कि दस हजार रुपये प्राइस पॉइंट पर आते हैं, या तो आप चैनल पर जाकर देख सकते हो, वरना मैं उनका आई बटन भी आपको दे दूंगा, आप आई बटन पर क्लिक कर भी उन वीडियो को देख सकते हो। और दोस्तों मुझे लगता है कि अगर आप एक गेमिंग लवर हैं तो वह वीडियो आपको मिस नहीं करनी चाहिए, क्योंकि दस हजार रुपये प्राइस पॉइंट पर सबसे अच्छे गेमिंग स्मार्टफोन मैंने उस वीडियो के अंदर बताए हैं। और दोस्तों लास्ट में आपसे फिर वही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑन ताकि किसी भी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिस ना हो और वीडियो आपको सबसे पहले दिखाई दे। इसके साथ ही अगर आपका कोई क्वेश्चन है इन स्मार्टफोन से रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स से मुझे पूछ सकते हो, जिनका रिप्लाई मैं आपको तुरंत ही कर देता हूँ। और दोस्तों अगर आप स्मार्टफोन से रिलेटेड कुछ पूछो या ना पूछो, लेकिन कमेंट करके मुझे यह जरूर बताना कि इस बार की दिवाली आपकी कैसी गई थी। उम्मीद है दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा गुड बाय।